मूर्खों से बहस करने वाला व्यक्ति बुद्धिमान नहीं हो सकता। मूर्खों से निपटने का सर्वश्रेष्ठ तरीका यह है कि उनकी ओर ध्यान ही न दिया जाए। राधे राधे sharmaji Ki Kahani चैनल पर आप सबका हार्दिक हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। मेरी माँ मुझसे बहुत झूठ बोलती है। सुबह जल्दी जगाने को सात बजे को आठ बजे कहती है, नहा लो नहा लो के घर में नारे बुलंद करती है। मेरी खराब तबीयत का दोष बुरी नज़र पर मढ़ती है। छोटी छोटी परेशानियों पर बहुत बड़ा बवंडर करती है, क्योंकि मेरी माँ मुझसे झूठ बोलती है। थाल भरकर खिलाकर तेरी भूख मर गई कहती है। जो मैं ना रहूं घर पे तो मेरी पसंद की कोई चीज़ रसोई में उससे नहीं पकती है। मेरे मोटापे को भी कमजोरी की सूजन बोलती है, क्योंकि माँ मुझसे झूठ बोलती है। दो ही रोटी रखी है रास्ते के लिए बोलकर मेरे साथ दस लोगों का खाना रख देती है। कुछ नहीं कुछ नहीं बोल नज़र बचा बैग में छिपी शीशी अचार की बाद में निकलती है। टोका टाकी से जो मैं झुंझला जाऊं कभी तो समझदार हो, अब ना कुछ बोलूँगी मैं, ऐसा अक्सर बोलकर वो रूठती है और अगले ही पल फिर चिंता में हिदायतें देना शुरू कर देती है, क्योंकि माँ बहुत झूठ बोलती है। तीन घंटे में थिएटर में ना बैठ पाऊँ, सारी फिल्में तो टीवी पे आ जाती हैं। बाहर का तेल मसाला तबीयत खराब करता है, बहानों से अपने पर होने वाले खर्च टालती है। मेरी उपलब्धियों को बढ़ा चढ़ाकर बताती है, सारी कमियों को सबसे छिपा लिया करती है। उसके व्रत, नारियल, धागे, फेरे सब मेरे नाम तारीफ जमाने में कर बहुत शर्मिंदा करती है। भूल भी जाऊं दुनिया भर के कामों में उलझ, उसकी दुनिया में वो मुझे कब भूलती है। मुझसा सुंदर उसे दुनिया में कोई नहीं दिखता, मेरी चिंता में अपने सुख भी किनारे कर देती है। उसके फैलाए सामानों में से जो एक उठा लूं खुश होती है जैसे खुद पर उपकार समझती है। मेरी छोटी सी नाकामयाबी पे उदास होकर सोच सोच अपनी तबीयत खराब करती है। मेरी माँ मुझसे बहुत झूठ बोलती है। क्या आपकी भी माँ ऐसे ही झूठ बोलती है? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और कैसी लगी आज की स्टोरी नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना। उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।